नमस्कार दोस्तों मैं हूँ ईशा और आज मैं बात करने जा रही हूँ लेखी का मधू कांकरिया द्वारा लिखी गई कहानी जिसका नाम है साना साना हाथ जोड़ी तो चलिए दोस्तों सुरू से इस कहानी को समझते हैं लेखी का मधू कांकरिया जी पहली बार पहाड़ी छेत्रों पर्वतों और प्राकृतिक दुश्यों को बहुत करीब से देख रही थी और यह देख कर वा काफी रोमांचित महसूस कर रही थी दरसल इन पहाडों की यही खुबसूर्ती है ये पहाड प्रियाटकों को अपनी मन मोहक प्राकृतिक सुन्दर्ता से अपनी और खीच लेते हैं बहती नदियां, उचे उचे पहाडों से गिरते जल प्रपात, पर्व से ढखे पर्वत और तेड़े मेड़े संकरे रास्ते प्रयाटकों के मन को मोह लेते हैं वही दूसरी तरफ यहां रहने वाले स्थानी लोगों के लिए यह पहाड मुसीबत बन जाते हैं उन्हें प्रते एक दिन तेड़े मेड़े संकरे रास्तों से होकर अपने घरों, खेत, खलियानों और छोटे-छोटे बच्चों को स्कूल तक पहुचाना पड़ता है जंगलों से जानवरों के लिए चारा और जलाने के लिए लकड़ी लाना इनकी रोज की दिनचरिया में सामिल होती है इन पहाडों में रहने वाले लोगों की जिन्दगी काफी कठीनाईयों से भरी होती है वे हर रोज एक नई चिनोतियों का सामना करते है इस कहानी की सुरुवात तब होती है जब लेखिका मधू कांकरियाजी गैंग टॉक सहर में पहुचती है आसमान में टिम टिमाते तारों को देखकर लेखिका को एक सम्मोहन महसूस होता है और वा उन जादू भरे छणों में खो जाती है लेखिका गैंग टॉक सहर को महनत कशबत साहो का शहर कहकर सम्मानित करती है वहाँ पर सब कुछ सुन्दर था सुभा शाम और रात अगली सुभा वा एक नेपाली युवती द्वारा सिखाई गई प्रातना करती है मतलब छोटे छोटे हाद चोड़ कर प्रातना कर रही हूगी मेरा सारा जीवन अच्छायू को समर्पित हो प्रातना करने के बाद वा युम थांकी और चलने से पहले हिमाले की तीसरी सबसे बड़ी चोटी कंचन जंगा को देखने के लिए अपनी बालकनी में पहुच जाती है क्योंकि यहां के लोगों ने उने बताया था कि यदि मौसम शाफ हो तो बालकनी से कंचन जंगा दिखाई देती है बादल होने के कारण उने कंचन जंगा की चोटी तो नहीं दिखाई दी लेकिन सामने वाली बगीचे में खिले फूल को देखकर वह खाफी खुश होर जाती है इसके बाद लेखे का गैंग टॉक सहर से 140 किलोमेटर दूर यूम थांग यानि घाटियों और फूलों से लदीवादियों को देखने के लिए अपने गाइड जितन नौर्गे और सहली मणी के साथ निकल परती है जगा जगा पाइन और धूपी के खूप सूरत नुकीले पेडों को देखते हुए वा धीरे धीरे पहाडी रास्तों से होकर आगे बढ़ने लगती है आगे बढ़ते ही लेखिका को बहुत धर्म बिलंबियों दुवारा लगाई गई सफेद पतकाई दिखाई देती है मंत्र लिखी ये पतकाई किसी ध्वच की तरफ फैरा रही थी जो कि सांती और अहिंसा का प्रतीक था जब लेखिका ने इन पतकाओं के बारे में अपने गाईट जितन नौर्गे से पूछा तो उसने बताया कि जब भी किसी बुधिस्ट की मृत्यू होती है तो उसकी आत्मा की शांती के लिए सहर से दूर किसी पवित्र स्थान पर 108 सुएत पतकाई फैरा दी जाती है गाईट जितन नार्गे ने या भी बताया कि किसी सुब अफशर या फिर किसी नए कार की सुरुवात करने पर सफेद की जगा रंगीन पतकाई फैरा दी जाती है थोड़ी दूर परिस्थित कवि लॉंग स्टॉक जगा के बारे में जितन नार्गे ने बताया कि यहाँ पर गाईट फिल्म की सुटिंग हुई थी रास्ते में आगे जाते हुए लेखिका ने एक कोटिया के अंदर प्रेयर वील यानि धर्म चक्र को घूमते हुए देखकर काफी उत्सुक होई और उसके बारे में जानने की कोशिस की तब नार्गे ने बताया कि प्रेयर वील एक धर्म चक्र है इसको घूमाने से सारे पाप धुल जाते है या सुनकर लेखिका को लगने लगा कि पाहाड हो या मैदान हो या फिर कोई भी जगा हो इस देश की आत्मा एक जैसी ही है जैसे जैसे लेखिका अपनी यात्रा में पाहाड की उचाय की तरफ बढ़ने लगी लोग बस्तियां और बजार सब पीछे चुटने लगे अब लेखिका को नीचे घाटियों में पेड पौधों के बीच बने छोटे छोटे घर तास के पत्तों से बने घर के जैसे प्रतीत हो रहे थे और ना जाने कितने हित्रत यात्रियों, कवियों और साधों संतों के अराध्य हिमाले का विराट और वैभब साली रूप धीरे धीरे लेखिका के सामने आने लगा था लेखिका अब खूप सूरत प्राकरितिक नजारों, आस्वान छोते परवत सिखरों, उचाई से गिरते जर्नों, नीचे पूरे वेक से बहती नदी को देखकर मनीमन रोमांचित महसूस कर रही थी तभी उनकी जीप सेवन सिस्टर वाटरफॉल पर रुग गई, यहाँ पहुच कर लेखिका को ऐसा लग रहा था कि जैसी उनकी अंदर की सारी बुराईयां इस जर्ने के निर्मलधारा में बह गई हो, या द्रिश लेखिका के मन को सांती देने वाला था परवत, जर्ने, घाटियों और वादियों के दुर्लब नजारे सब कुछ बेहत खूपसूरत था तभी लेखिका की नजर ठेंक ग्रीन बोट पर पड़ी, सब कुछ कलपनाओं से भी ज़्यादा सुन्दर था वहाँ पर लेखिका को जमीनी हकिकत का एक द्रिश अंदर से जग्चोर कर गया जब लेखिका ने कुछ पहाडी औरतों को कुदाल और हतोडी से पत्थर तोड़ते हुए देखा कुछ महिलाओं की पीट में बड़ी सी टूकरिया थी जिनमें उनके बच्चे बंधे थे मातरतिव साधना और श्रम साधना का यह रूप देखकर लेखिका को अगहाद हुआ पूछने पर लेखिका को पता चला कि यह महिलाओं पहाडी रास्तों को चौड़ा बनाने का काम कर रही है और यह बड़ा खतरनाक काम होता है क्यूकि रास्तों को चौड़ा बनाने के लिए डाइनमाइट का प्रयोग किया जाता है और कई बार तो इससे मज़दूरों की मौत भी हो जाती है या देकर वा मन ही मन सूचने लगी कि कितना कम लेकर ये लोग समाज को कितना अधिक वापस कर देते हैं थोड़ी दूर चलने के बाद लेकर ने देखा कि 7-8 साल के बच्चे अपने स्कूल से घर लोटते हुए उनसे लिफ्ट मांग रहे थे जब लेकिका ने स्कूल बस के बारे में पूछने पर नारगे से पूछा तो नारगे ने हस्ते हुए बताया कि पहाडी इलाकों में जीवन बहुत कठोर होता है ये बच्चे रोज 3-4 किलोमेटर पहाडी रास्तों से पैदल चलकर अपने स्कूल पहुँचते हैं और साम को घर आकर अपनी मा के साथ मवेश्यों को चरानी जंगल जाते हैं और जंगल से भारी भारी लकडी के गठर सिर पर लाद कर घर लाते हैं फिर साम को लेकिका ने देखा कि कुछ पहाडी और तो अपने गायों को चरा कर वापस अपने घर लोट रही थी लेखिका की जीब चाय के बगानों से गुजरने लगी सिख्यमी परिधान पहने कुछ यूवतिया बगानों से चाय की पतियां तोड रही थी यूम्धांग पहुशने से पहले लेखिका को एक रात लायूंग में बितानी थी लायूंग गगन चुम्भी पहाडों के तले से एक छोटी सी सांत बसती थी लेखिका अपनी थकान मिटाने के लिए तिस्ता नदी के किनारे एक पत्थर के उपर जाकर बैट गई लायूंग में लोगों की आज विका का मुख्य साधन, पहाडी आलू, धान की खेती और शराब है लायूंग में लेखिका बर्फ देखना चाहती थी लेकिन उन्हें वहाँ कहीं भी बर्फ नहीं दिखाई दी तभी एक इस्थान ये युवक ने लेखिका को बताया कि प्रदूशन के कारण अब यहां बर्फ बारी बहुत कम होती है लेखिका को अगर बर्फ देखनी है तो उन्हें कटाओ यानि भारत का सुजलेंड जाना पड़ेगा कटाओ का प्राकृतिक सौंदर अभी भी पूरी तरह पहले जैसा था लायूं से कटाओ तक का सफर लगभग दो घंडे का था लेकिन वहां तक पहुचने का रास था बहुत कतरनाक था कटाओ में बर्फ से ढखे पहाड़ चांदी की तरह चमक रहे थे और लेखिका या देखकर काफी आनन्दित महसूस कर रही थी कटाओ में लोग बर्फ के साथ फोटो खिचवा रहे थी लेखिका को मानो ऐसा लग रहा था कि जैसे की रिशी मूनियों को वेदो की रचना करने की प्रिणना यहीं से मिली है और उन्हें या भी महसूस हो रहा था कि यदि इस असीम सौंदर्य को कोई अपराधी भी देख ले तो वा भी आध्यात्मिक या रिशी हो जाए तभी लेखिका की सहली मणी कहने लगी की प्रकृती की जल संचय वेवस्था कितनी शांदार है या हिम सिखर जल स्थम है पूरे एशिया के या प्रकृती जाडों में पहाड की उची उची चोटियों में बर्फ जमा देती है और गर्मी आते ही बर्फ पिखल कर पानी के रूप में नदियों से बह कर हम तक पहुचती है और हमारी प्यास बुझाती है थोड़ी दूर चलने पर लेखिका को कुछ फौजी देखे तभी उन्हें ध्यान आया कि या तो बॉर्डर एरिया है और यहां परचीन की सीमा भारत से लगती है जब लेखिका ने एक फौजी से पूछा कि आप इस कड़ कड़ाती ठंड में यहां कैसे रहते है तब फौजी ने हस्ते हुए जबाब दिया कि आप चैन से इसलिए सोते है क्योंकि हम यहां पहरा देते है लेखिका सोचने को मजबूर हो गई कि जब इस कड़ कड़ाती ठंड में हम थोड़ी देर भी यहां ठहर नहीं पा रहे है तो फौजी लोग कैसे अपनी ड्यूटी निभाते होंगे या सोच कर लेखिका को फौजीयों के प्रती सम्मान का भाव दिखा लेखिका ने फौजी से फेरी भेटुआ यानि फिर मिलेंगे कहकर विदाली इसके बाद वा यूम थांग की और वापस लोट पड़ी यूम थांग की घाटियों में उसे उस समय प्रियता और रोडो डेडरों के बहुत खौपसूरत फूल खिले थे यूम थांग वापस आकर उन लोगों को सब कुछ फीका फीका लग रहा था क्यूकि यूम थांग कटाओ जैसा सुन्दर नहीं था फिर रास्ते में चलते चलते लेखिका ने चिप्स बेचती एक यूवती से पूछा क्या तुम सिक्किमी हों? यूवती ने जवाब दिया नहीं मैं इंडियन हूँ या सुन कर लेखिका को बहुत अच्छा लगा कि सिक्किम के लोग भारत में मिलकर काफी खुश है दरसल सिक्किम पहले भारत का हिस्सा नहीं था लेकिन अब सिक्किम भारत में कुछ इस तरह से घुल मिल गया है कि अब ऐसा लगता ही नहीं है कि सिक्किम पहले भारत का हिस्सा नहीं था तब वहाँ पर प्रियाटन उद्धोग इतना विक्सित नहीं था सिक्किम के लोग भारत का हिस्सा बनकर काफी खुश है जब जीप आगे की और बढ़ती जा रही थी तब एक पहाड़ी कुद्टे ने रास्ता काट लिया लेखिका की सहली मणी ने बताया कि ये पहाड़ी कुद्टे सिर्फ चांदनी रात में ही भौकते हैं ये सुनकर लेखिका हैरान थी थोड़ी दूर आगे चलने पर नारगे ने लेखिका को गुरु नानक जी की फुट्प्रिंट वाला पत्थर भी दिखाया नारगे ने बताया कि ऐसा माना जाता है कि इस जगाँ पर गुरु नानक जी की थाली से थोड़े से चावल छिटक कर गिर गहे थे और जहां जहां वो चावल छिटक कर गिरे वहाँ वहाँ अब चावल की खेती होती है यहां से लगभग तीन किलोमेटर दूर आगे चलने के बाद वह खेदूम पहुचे यहां लगभग एक किलोमेटर का छेत्र था नारगे ने बताया कि इस स्थान पर देवी देवताओं का निवास है यहां कोई भी गंदगी नहीं फैलाता है और जो भी गंदगी फैलाता है वह मर जाता है उसने यहां भी बताया कि हम पहाड नदी और जरने इन सभी की पूजा करते है फिर लेखिका निया कहा कि इसलिए गैंग्टॉक सहर इतना सुंदर है नारगे ने लिखीका को कहा मैडम गंग गैंग्टॉक नहीं गंतोक कहिए जिसका अर्थ होता है पहाड नारगे ने बताया कि सिक्किम के भारत में मिलने के कई वर्षों बाद इंडियन आर्मी के एक कैप्टन सेखर दत्ता ने इसे प्रेय इस थलों की खोज जारी है लेखेका ने मन ही मन सोचा कि इनसान की इसी असमाप्त खोज का नाम ही तो सौंदर यह है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर कर आप हमारा होसला बढ़ा सकते हैं और हमारी चानल हिंदी फेवरेट टेल्स को सब्सक्राइब जरूर करे ताकि हमारे आने वाली एक नई कहानी को आप सबसे पहले देख सके और यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखे धन्यवाद